नमस्कार, VK news में आप सभी का बहुत स्वागत है। मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। भारत सरकार इन दिनों लगातार Digital Strike कर रही है। इसी बीच अब भारत की ये बड़ी Digital Strike Pakistan पर हुई है। भारत सरकार ने पाकिस्तान सरकार के ट्विटर हैंडल को भारत में बैन कर दिया है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब भारत ने pakistan के हैंडल को बैन किया है। इससे पहले जुलाई में भी भारत सरकार ने pakistan के ट्विटर हैंडल को बैन किया था। हालांकि कुछ समय बाद उस हैंडल को बहाल कर दिया गया था। इस बार जो Digital Strike हुई है उसमें भारतीय ट्विटर यूजर्स के लिए ये ट्विटर अकाउंट ब्लॉक है। ट्विटर की तरफ से बताया गया है कि शिकायत मिलने के बाद ऐसा किया गया। अब कोई भी भारत में pakistan सरकार का ट्विटर हैंडल ओपन करेगा तो उसे नोटिस लिखा हुआ मिलेगा कि लीगल डिमांड पर इस अकाउंट को बैन किया गया है। सिर्फ इतना ही नहीं, गवर्नमेंट ऑफ pakistan से किए जाने वाले ट्वीट भी दिखाई नहीं देंगे। माना जा रहा है कि भारत में देश विरोधी गतिविधियों पर रोक लगाने के लिए केंद्र सरकार ने ये बड़ा कदम उठाया है। दरअसल भारत में कई संगठन हैं जो pakistan के संपर्क में रहते हैं और यहां आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने की कोशिश करते हैं। हाल के दिनों में केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देश पर राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी और ईडी समेत और भी दूसरी एजेंसियों ने कई संगठनों पर बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। इस दौरान बड़ी संख्या में संदिग्धों को हिरासत में भी लिया गया। इनसे पूछताछ जारी है। फिलहाल भारत सरकार की तरफ से अभी तक pakistan के Twitter handle @government of Pakistan account को बैन करने को लेकर कोई बयान जारी नहीं किया गया है। pakistan की सरकार का आधिकारिक ट्विटर हैंडल क्यों बैन किया गया, इस पर आधिकारिक बयान आने का इंतजार है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए VK news. धन्यवाद।
VK news, राष्ट्र के नाम।